रूबीना के हल्वे के दीवाने हुएं उनके दुश्मन हल्वा खाकर उंगली चटते रहे गएं रूबीना के दुश्मन जी हाँ बिग बॉस के गर में रूबीना दलायक ने बनाया हल्वा दरसल रुबीना दलाइक ने 26 जनवरी के मौके पर घर में हलवा बनाया जो की वो हलवा घर में सभी सदस्यों को रुबीना बाढ़ती हुई नज़र आई अपने दोस्तों के साथ साथ अपने दुश्मन को भी खिलाती हुई नज़र आई वेले हाँ पर जब उनके दुश्मनों ने हलवा खाना शुरू किया तो वो अपनी उंगलिया चाटते रह गए यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं राहुल वैद्य की राहुल वैद्य हैं जो रुबीना के हलवा को खा कर बोलते हैं एली से कि एली तुझे पता है आज रुबीना ने बहुत अच्छा हलवा बनाया था मैंने तो उसकी तारीफ भी कर दी जबकि मैं रुबीना की तारीफ बिलकुल नहीं करता हूँ लेकिन उसके हलवे में जरूर ऐसा कुछ था जो की बहुती स्वाद था वेलिसी के साथ अर्शी खान बोलती है मैंने ऐसा हलवा सिर्फ भोपाल में खाया था और जब से मैं भोपाल से आई हूँ तब से पहली बार मैंने रूबीना तुम्हारे हाथ का ऐसा हलवा खाया जैसा मैं भोपाल में खाया करती थी वेलिसी के साथ आलि गोनी है जब इन सबी बातों के बात एक बार तो हलवा खायी लेते हैं वहीं दूसरी बार भी हलवा खाते हुए नजर आएं और इसी के साथ अपनी उंगलिया चाटते हुए नजर आएं वेल जिस तरह से रूबीना दलाएक ने हलवा बनाया जिस प्यार से हलवा बनाया और सभी कंटेस्टेंट उन्स हलवे को बड़े ही प्यार से खाते हुए भी नजर आए खेट रुबीना दलायक खाना बनाने के मामले में अवल नमबर पर आती हैं जी हाँ भी बॉस के घर में सबसे अच्छा खाना वैसे भी रुबीना दलायक ही बनाती है बिल क्या कहना है रुबीना दलायक पर आपको आप हमारे comment box में जरूर बताएं टेलेविजिन की लेटिस्ट अपडेट्स औ चटपटि गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले